अगर आप अपने चेहरे को तेज़ी से निखारना चाहते हैं, अपने स्किन को एकदम शीशे जैसी चमकदार बनाना चाहते हैं, ग्लोइंग और ब्राइटन बनाना चाहते हैं, स्किन की शेड को लाइटन करना चाहते हैं, तो आज आप लोगों के साथ मैं शेयर करने वाली हूँ इस होममेड फेशियल को। घर बैठे आप इस फेशियल को कर सकते हैं और अपने स्किन की सभी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। DIY facial at home. तो जी हाँ, आज की वीडियो में मैं बताने वाली हूँ घर पर फेशियल कैसे करें, वो भी घर के सामानों से, जो कि एकदम नेचुरल है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है इसका। ऑल स्किन टाइप्स इसको यूज़ कर सकते हैं। आपकी स्किन से अगर ग्लो ख़त्म हो गया है, बहुत ज़्यादा डार्क हो गई है स्किन, रिंकल्स हो गए हैं, फाइन लाइंस हो गई है, दाग धब्बे भी है, साथ ही साथ आपकी स्किन टाइट होगी और एकदम यंग जवां दिखने लगोगे।
हेलो एवरीवन, मैं हूं ईशा ठाकुर और आप सभी का स्वागत करती हूं अपने YouTube channel go natural with Isha Thakur पे। देखिए, facepack लगाना, स्किन की केयर करना, चेहरे की केयर करना बहुत अच्छी बात होती है। तभी तो हम स्किन से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स होती है वो हमें फेस करने को नहीं मिलती है। जैसे रिंकल्स हो, डार्क स्पॉट हो, फाइन लाइंस की प्रॉब्लम हो, ये सभी प्रॉब्लम तभी दूर होगी जब हम स्किन की अच्छे से केयर करेंगे। facepack लगाना भी काफ़ी नहीं होता है, इसलिए हमें मंथली एक बार ज़रूर फेशियल भी करना चाहिए। तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक ऐसा ही फेशियल जिसके लिए आपको बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। मतलब बहुत अच्छा इफेक्ट देगा ये कुछ एक चीज़ों के साथ ही। जो आप मार्केट में 2000-3000 का फेशियल करते हो ना, उससे भी अच्छा इफेक्ट ये आज का फेशियल देने वाला है, क्योंकि ये फेशियल है दही फेशियल। दही से हम आज फेशियल करने वाले हैं। तो मैं बताऊंगी आपको कि आपको दही से किस तरह से फेशियल करते हैं। ज़्यादा ना बोलते हुए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
फर्स्ट स्टेप रहेगा क्लींजर। सबसे पहले क्लींजिंग करेंगे फेस की, जिसके लिए मैं यहाँ ले रही हूँ दो चम्मच दही और उसमें मैं ऐड करूँगी हाफ लेमन। अगर नींबू नहीं लेना चाहते हो तो आप तो कोई बात नहीं, किसी को नींबू सूट नहीं करता है तो आप दही से भी ये इजीली कर सकते हैं। चार से पाँच मिनट तक इसी तरह से अपने फेस को क्लीन करना है। क्लींजिंग का काम होता है कि स्किन से सारी डर्ट, गंदगी, धूल मिट्टी को साफ करना। इसी तरह से मैंने पहले कॉटन से अच्छे से साफ़ किया दही के साथ, और अब मैं थोड़ा सा अपने हाथों की हेल्प से रब करूँगी इस तरह से। चार से पाँच मिनट तक अपने फेस को क्लीन करने के बाद अब मैं कॉटन के साफ़ कपड़े से अपने फेस को पोंछ लूँगी। अब आपको दिख रहा होगा कि फेस हो गया है क्लीन, सारी डर्ट, गंदगी, धूल मिट्टी साफ़ हो गई है। तो अब बढ़ते हैं हम फेशियल के सेकंड स्टेप की ओर, जो कि रहेगा स्क्रबिंग का।
स्क्रबिंग के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ एक चम्मच गेहूं का आटा और इसे मैं मिक्स करूँगी एक चम्मच दही के साथ। तो इस तरह से मिक्स करना है। ध्यान रहे इसकी कंसिस्टेंसी थिक रहनी चाहिए क्योंकि स्क्रबिंग करनी है। फिंगर्स से मैं अपने फेस पे, चिक्स पे, अपने फोरहेड में, नोज़ पे, चिन एरिया में इस तरह से इसे अप्लाई करूँगी और उसके बाद स्क्रबिंग करूँगी। तो स्क्रबिंग करने से क्या होता है, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा, एक तो एक अच्छा जैसा ग्लो आएगा फेस पर, दूसरा आपको वाइट हेड्स, ब्लैक हेड्स की प्रॉब्लम्स है तो वो भी स्क्रबिंग से ख़त्म हो जाएगी, डेड स्किन निकल जाती है। तो ये स्टेप इंपॉर्टेंट है फेशियल का, इसे ज़रूर फॉलो करना है। बहुत ही हल्के हाथों से स्क्रबिंग करनी है, ज़्यादा फोर्स नहीं करना है अपनी स्किन पर। जो नोज़ का एरिया होता है, चिन का एरिया होता है, फोरहेड का एरिया होता है, यहाँ पर जो है ब्लैक हेड वाइट हेड्स की ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, तो वहाँ पर हल्के हाथों से इस तरह से स्क्रब करना है। स्क्रबिंग करने के बाद आप अपने फेस को साफ पानी के साथ धो सकते हैं या तो फिर इस तरह से कॉटन के कपड़े के साथ भी अपने फेस को साफ कर सकते हैं। स्क्रबिंग के बाद ही आपको आपकी स्किन पर फ़र्क दिखना शुरू हो जाएगा। अब चलते हैं थर्ड स्टेप की तरफ, जो कि है मॉइस्चराइज़र, जिसको क्लीन मसाज भी बोल सकते हैं। मसाज के लिए मैं यहाँ पर लूँगी दो चम्मच दही के, एक चम्मच कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल नहीं है तो आप इसकी जगह बादाम का तेल भी ले सकते हैं, नारियल का तेल भी ले सकते हैं। तो थर्ड इसमें ऐड करूँगी मैं विटामिन ई का कैप्सूल। इसे अच्छे से मिक्स करना है क्योंकि इसी से अब मसाज करनी है। अब ये रेडी हो चुका है मसाज करने के लिए, क्योंकि दही में कैल्शियम काफ़ी हाई क्वांटिटी में होता है और हमारी स्किन को डीपली अंदर से निखारता है। पाँच से दस मिनट तक इसी तरह से मसाज करना है ताकि ये स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। इस तरह से कंटिन्यू मसाज करते रहना है। अगर आपको मसाज स्टेप्स नहीं आते हैं तो कोई बात नहीं, तो इसी तरह से अपने हाथों से अपवर्ड डायरेक्शन में मसाज करते रहना है लगातार।
तो पाँच से सात मिनट तक आपको लगातार मसाज करनी है ताकि आपने जो ये क्रीम बनाई है मसाज क्रीम, ये अच्छे से आपकी स्किन पर एब्जॉर्ब हो जाए, तभी ये आपकी स्किन पर असर करेगी। तो पाँच से सात मिनट तक इसी तरह से अच्छे से मसाज करने के बाद अगेन आपको साफ़ कपड़े के साथ, कॉटन के कपड़े के साथ अपने फेस को क्लीन कर लेना है। फेस क्लीन करने के बाद नेक्स्ट स्टेप आता है स्टीमर का। अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो इस तरह से कॉटन का साफ कपड़ा लेना है। इसको गर्म पानी में डिप करने के बाद दो से तीन मिनट तक अपने फेस पर इस तरह से लगा कर रख देना है। दो से तीन मिनट के बाद अब आता है हमारा फाइनल स्टेप फेशियल का, जो कि है facepack. Facepack बनाने के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ नीम पाउडर। तो इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दही। दही के साथ इसे मिक्स करूँगी। तो इस तरह से इसको अच्छे से मिक्स करना है। तो इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक रखनी है, क्योंकि आपका facepack जितना थिक रहेगा उतना आपके फेस के लिए ये बहुत अच्छा रहेगा। अगर आपके पास नीम पाउडर नहीं है तो आप नीम पाउडर की जगह ले सकते हैं बेसन। उसमें थोड़ी सी आपको कस्तूरी हल्दी ऐड करनी है। अगर आपके पास वो भी नहीं है तो आप अपने किचन की हल्दी इसमें थोड़ी सी ऐड कर सकते हो पैक बनाने के लिए। तो मेरे पास यहाँ पर नीम पाउडर था तो मैंने यहाँ पर नीम पाउडर लिया है, क्योंकि नीम पाउडर के भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स होते हैं आपकी स्किन के लिए, आपके हेयर के लिए। इस तरह से मैं पहले इसे अपने फेस पर अप्लाई करूँगी। अपवर्ड डायरेक्शन में अप्लाई करना है। ये होममेड फेशियल जो आज मैंने आपके साथ शेयर किया है, तो आप भी इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताना है कि कैसा लगा आपको ये होममेड फेशियल। इसको ऑल स्किन टाइप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है। ऑब्वियसली सारी चीज़ें अपने घर की है। तो अगर आपकी स्किन में ग्लो ख़त्म हो गया है, स्किन डल हो गई है या रिंकल्स हो गए हैं, फाइन लाइंस हो गई है, तो इन डार्क हो गई है, डार्क स्पॉट हो गए हैं बहुत ज़्यादा, तो इस फेशियल से ये सभी प्रॉब्लम जो है ठीक हो जाएगी। तो अब मैंने इसे अपने फेस पर अप्लाई कर लिया है और अब मैं इसे 10 मिनट के लिए इसको ड्राई होने के लिए रखूँगी। ध्यान रहे कि ये पूरा ड्राई नहीं होना चाहिए, हाफ होना चाहिए, 50-50। तो उसके बाद इसको रिमूव करेंगे।
पैक को रिमूव करने के लिए मैंने दोबारा से कॉटन का कपड़ा लिया है। इसको पानी में डिप करने के बाद अब इस पैक को रिमूव करना है। तो आप देख सकते हैं मैं साफ़ कर रही हूँ तो स्किन कितनी चमकदार और ग्लोइंग लग रही है, एकदम साफ़ सुथरी लग रही है। जिसने भी मेरा ये पूरा वीडियो देखा होगा तो आपने नोटिस किया होगा कि मैंने इस होममेड फेशियल को करने के लिए बिल्कुल से भी पानी वेस्ट नहीं किया है। सिर्फ एक मग से ही मैंने, एक मग पानी से ही मैंने पूरा फेशियल किया है। तो इस तरह से आपको भी पानी बिल्कुल से वेस्ट नहीं करना है, आप भी इसी तरह से इसे कर सकते हैं घर पर। जब तक मेरा फेस क्लीन हो रहा है तब तक जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें विद बेल आइकन के साथ, ताकि आपको आने वाले मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन भी मिलते रहे। आप चाहे तो अगर वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ या फैमिली में इसे शेयर भी कर सकते हैं। लो जी, फेस हो गया है क्लीन। मैंने इस फेशियल के आपको सारे स्टेप दिखा दिए हैं कैसे करना है।
तो इस तरह से आपको घर पर ये फोर स्टेप दही से फेशियल करना है, जिस तरह से मैंने आपको करके दिखाया। तो आप देख सकते हैं कि स्किन कितनी ग्लोइंग लग रही है। अभी तक मैंने फेस पर कुछ भी अप्लाई नहीं किया, ना कोई मॉइस्चराइजर लगाया है, फिर भी स्किन इतनी सॉफ्ट और ग्लोइंग लग रही है। तो कैसा लगा आपको आज का मेरा ये वीडियो? वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you.